दोस्तों, अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ रेड बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुप्रेम और आप देख रहे हैं टेक ताज़ा। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Backlinks के बारे में। पिछले दो वीडियो में मैं कंटिन्यूसली Backlinks के बारे में बोले जा रहा था, बट उसमें कुछ डिटेल में डिस्कशन नहीं कर पाया था, जस्ट मैं ट्रैफिक के बारे में बोल रहा था। बट ये वीडियो डेडिकेटेड है Backlinks के बारे में। क्या है Backlinks हम समझेंगे और Backlinks क्यों इंपॉर्टेंट होता है और 2020 में हम Backlinks से ट्रैफिक कैसे जनरेट कर सकते हैं उसके बारे में मैं भी डिस्कस करूंगा ये वीडियो में। अगर आपको Backlinks का कंप्लीट नॉलेज है, आपको पता है backlink क्या है, तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है दोस्तों। जो मेरे दोस्त नए हैं, जिनको ब्लॉगिंग में अभी अभी उन्होंने स्टार्ट किया है और जस्ट backlink क्या है वो समझना चाहते हैं, उनके लिए मैं स्पेसिफिकली ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, बट बिफोर वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आप मेरी पहली बार मेरे चैनल पे आए तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी दबा देना ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए सीधा टॉपिक पे।
तो सबसे पहले दोस्तों हमें समझना होगा कि Backlinks क्या होता है। Backlinks एक लिंक होता है जो आपके वेबसाइट पे रीडायरेक्ट होता है। फॉर सिंपल इंस्टेंस, अगर मान लो आपकी कोई वेबसाइट है और वो वेबसाइट की लिंक आपने किसी दूसरे वेबसाइट पे एंटर की है और जब भी कोई यूज़र वो दूसरे वेबसाइट पे आएगा और वो लिंक पे क्लिक करेगा तो वो आपके वेबसाइट पे आएगा, उसे कहा जाता है backlink. उसका सिंपल डेमो मैं अभी आपको ये स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे दिखा दूंगा। मान लो हम किसी भी पोस्ट में जाते, किसी भी वेबसाइट में, तो वेबसाइट पे लिंक्स होती हैं। अभी यहाँ पे भी एक लिंक्स दी गई है, देखिए यहाँ पे क्या आप यहाँ पे बॉटम में देख सकते हो, लिंक यहाँ पे फ्लैश होती है GSM Arena. तो ये इनके ही इंटरनल backlink है। अगर आप नीचे आते हो तो यहाँ पे कभी सोर्स करके लिखा होता है, ये देखिए ये सोर्स है, तो ये उन्होंने कहाँ से लाया है वो है। तो ये सोर्स एक तरह का backlink है। अभी इसमें जो एंकर टेक्स्ट दिया गया है, एंकर टेक्स्ट क्या होता है, आप जो लिंक को नाम देते हो और जिस वर्ड के ऊपर आप लिंक क्रिएट करते हो उसे एंकर टेक्स्ट कहा जाता है। तो अभी यहाँ पे जो लिंक दिया गया है वो DxO mark का दिया है, बट यहाँ पे DxO mark नहीं लिखा है, यहाँ पे एंकर टेक्स्ट दिया गया है सोर्स करके। तो आप इस पर अगर क्लिक करोगे तो ये होगा आपका backlink. तो ये DxO mark को backlink मिला है। कैसे मिला है, उनके यहाँ पे उन्होंने आर्टिकल पब्लिश किया है, वही आर्टिकल का रेफरेंस लेके GSM Arena ने वहाँ पे एक आर्टिकल लिखा है और बदले में उन्हें Backlinks दिया है एज अ सोर्स करके, क्योंकि जो मेन कंटेंट था वो DxO marks website से था, तो उन्होंने DxO marks को वहाँ पे क्रेडिट दिया है और सोर्स बताया है। तो इसे कहते हैं backlink. तो अभी Backlinks कितने प्रकार के होते हैं? Backlinks दो प्रकार के होते हैं, एक होता है do follow backlinks और एक होता है नो फॉलो backlinks.
दोनों समझने से पहले हम सबसे पहले चेक करेंगे कि ये जो अभी Backlinks है वो कौन सा है। backlink चेक करने के लिए कोई भी लिंक का कौन सा टाइप है, do follow है, नो फॉलो है, चेक करने के लिए आप वो लिंक पे राइट क्लिक कीजिए और इंस्पेक्ट एलिमेंट में जाइए। जब भी आप इंस्पेक्ट में जाओगे मेक श्योर कि यहाँ पे ये सिलेक्ट होना चाहिए। अभी हम देखते हैं यहाँ पे लिखा है लिंक, जैसे आपको HTML tag में लिंक देना पता रहेगा, वहाँ पे a href tag होता है लिंक देने के लिए। उसमें देखिए ये DxO mark का दिया हुआ है लिंक और यहाँ पे कहीं भी नो फॉलो नहीं लिखा है। That means ये जो लिंक है ये do follow है। Do follow link क्या होते हैं, नो फॉलो लिंक्स क्या होते हैं, इसके बारे में मैं अभी डिस्कस करूंगा। तो do follow backlink होते हैं जिसमें कहीं भी लिखा नहीं होगा आपको ये नो फॉलो है। अगर नो फॉलो backlinks रहेगा तो यहाँ पे लिखा होता है। Do follow links ये इसलिए होता है कि क्रॉलर को पता चले कि ये लिंक को आप फॉलो कर सकते हैं और ये लिंक आप काउंट कर सकते हो, पेज रैंकिंग में ये लिंक काउंट होगा। बट अगर do follow no follow वहाँ पे मेंशन है तो क्रॉलर को पता चलता है कि ये लिंक को क्रॉल नहीं करना है और ये पेज रैंकिंग में काउंट नहीं होता नो फॉलो लिंक। ओके, तो अभी बात करते हैं कि ये जो लिंक हो गया, do follow हो गया या नो फॉलो हो गया, तो उसको आप अपने वेबसाइट पे कैसे लेते हो। बट वो समझने से पहले हमें Backlinks के इम्पोर्टेंस के बारे में जानना होगा कि Backlinks क्यों ज़रूरी है। अगर आप कोई भी अगर वेबसाइट ओपन करते हो, हम backlink चेकर ओपन करते हैं, Ahrefs backlink checker, इससे हमें पता चलता है कि कौन से वेबसाइट पे कितने सारे Backlinks हैं। हम एग्जाम्पल के तौर पे GSM Arena को ही लेंगे और जानेंगे उनके कितने Backlinks हैं उनके पास अभी। आप Google Chrome extension भी यूज़ करते हो backlink चेक करने के लिए, वो आपके ब्राउज़र पे यहाँ आ जाता है, आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। वो आपको बता देगा कि कितने Backlinks आपके जो वेबसाइट आपने विजिट किए उस पे हैं। अभी देखिए GSM Arena एक काफ़ी पुरानी वेबसाइट है और हाई Domain Authority वाली वेबसाइट है, और उस पे देखिए नंबर ऑफ Backlinks कितने हैं भाई, 1 CR 59,85,191 के Backlinks हैं। और रिफेरिंग डोमेन देखिए कितने हैं, 64,000 डोमेन से इसको Backlinks मिले हैं। रिफेरिंग डोमेन्स मतलब 64,000 डोमेन से GSM Arena को Backlinks मिले हैं। जैसे अभी GSM Arena ने backlink दिया है DxO mark को, तो वो उन्होंने backlink दिया हुआ है और उन्होंने लिया है 64,000 वेबसाइट से, अलग अलग वेबसाइट से backlink लिया है, और उसकी वजह से उनका देखिए डोमेन रेटिंग है वो 85 है। सो ये हाई Domain Authority वेबसाइट है।
Backlink समझने के बाद, do follow no follow समझने के बाद आपको अभी समझना होगा कि DA क्या होता है। DA होता है Domain Authority. उससे भी गूगल को पता चलता है कि आपकी वेबसाइट कितनी पुरानी है और कितनी पावरफुल वेबसाइट है आपकी, ये पता चलता है। तो ये चीज़ें सारी इंपॉर्टेंट रहती है जब आप गूगल में रैंक होना चाहते हो। तो पहली बात तो गूगल में रैंक करने के लिए आपको नंबर ऑफ Backlinks बढ़ाने होंगे अगर कंपटीशन बहुत ज़्यादा है तो। मान लो आपने कोई ऐसे <clears throat> कीवर्ड पे काम किया जिस पे कोई कंपटीशन नहीं है, मान लो जो रैंक सर्च के रिजल्ट है वो 20-30 ही रिजल्ट है, ज़्यादा रिजल्ट है नहीं, वो केस में आप अच्छे से आर्टिकल लिख के रैंक हो सकते हो। बट कोई ऐसा कीवर्ड है, मान लो कोई गैजेट रिलेटेड कीवर्ड है, कोई टेक्नोलॉजी के रिलेटेड कीवर्ड है, उसमें, या मान लो लिरिक्स का लेते हैं, लिरिक्स बहुत आजकल ट्रेंडिंग है यूट्यूब पे लिरिक्स वेबसाइट के बारे में, तो लिरिक्स वेबसाइट पे कोई भी आप गाना पोस्ट कर दो, आपके साथ वहाँ पे और कई वेबसाइट ने वो गाना पब्लिश किया रहेगा, तो आप वहाँ पे रैंक नहीं करोगे। तो रैंक वहाँ पे कौन होता है? जिनके भी वेबसाइट पुराने हैं, जिनके भी backlink सबसे ज़्यादा है, वो लोग रैंक करते हैं। तो यही फंडा है आपको गूगल में रैंक करने का। और ये जो Backlinks होते हैं वो ओवर the night नहीं बनते, उनको बनने के लिए टाइम जाता है। आप सोचोगे यार मैंने अभी 2 महीना हो गया मैंने वेबसाइट स्टार्ट किया है, मैं बहुत काम कर रहा हूँ, मेरा गूगल में रैंक नहीं कर रहा है, तो भाई वो नहीं करेगा। उसके लिए हर चीज़ को टाइम लगता है। ऐसा नहीं है कि GSM Arena एक रात में ही टॉप पे आया है, या लिरिक्स का कोई वेबसाइट आप देखते हो एक ही रात में या 2-3 महीने में ही वहाँ पे आ गया है। उनको भी टाइम लगा है, उन्होंने वो टाइम पे नंबर ऑफ Backlinks बढ़ाए। तो वो चीज़ पे आप ध्यान दो, ना कि आप किसी वेबसाइट से इंस्टेंट ट्रैफिक जनरेट करने के पीछे जाओ और वहाँ से आपका टाइम वेस्ट करो। आप हमेशा दिन में 1 या 2 Backlinks कंटिन्यूसली बनाते जाओ, सर्च करो backlink कैसे बनाते हैं, यूट्यूब पे वीडियो देखो, आप गूगल में भी सर्च कर सकते हो, तो वहाँ से आपको backlink लेना है। तो अभी backlink आप कौन कौन से तरीके से लेते हैं उसके बारे में मैं बात करूँगा। सबसे आसान तरीका backlink लेने का वो है कमेंटिंग। किसी भी वेबसाइट पे जाइए, ब्लॉग में वहाँ पे नीचे कमेंट का ऑप्शन रहता है, वहाँ पे कमेंट करते समय आप अपनी वेबसाइट का लिंक एंटर करें। तो कुछ वेबसाइट में आपको, कुछ ब्लॉग में या कुछ वेबसाइट में आपको ऑप्शन दिया जाता है वेबसाइट करके या URL करके, वहाँ पे आप इजीली एंटर कर सकते हो। कुछ कमेंट के बॉक्स में आपको वो ऑप्शन नहीं रहता है, वो सिंपल टेक्स्ट कमेंट रहता है, तो वहाँ पे आप नहीं कर सकते कुछ भी। और कुछ इसमें कमेंट बॉक्स दिया जाता है और आपको बताया रहता है कि आप HTML tag use कर सकते हो, तो वहाँ पे आपको ahref का टैग है वो यूज़ करना है, जो मैंने अभी आपको यहाँ पे दिखाया था सोर्स।
को जब भी हम <clears throat> search कर रहे, चेक कर रहे थे उसका backlink, तो a href जो टैग है आप गूगल करोगे आपको तुरंत मिल जाएगा a href tag, उससे आप लिंक ले सकते हो। तो वो एक टाइप का backlink हो गया। सेकंड होता है सबमिटिंग लिंक, मतलब डायरेक्टरी सबमिशंस वेबसाइट रहती है, वहाँ पे जाके आप अपनी वेबसाइट को सबमिट करते हो और वहाँ से आप backlink लेते हो। तो बहुत सारी डायरेक्टरी सबमिशन वेबसाइट गूगल पे अवेलेबल है, आप सर्च करोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी। तीसरा है पोस्ट करके, आप गेस्ट पोस्ट लिख सकते हो किसी वेबसाइट पे जाके। मान लो आप GSM Arena के साथ जुड़े हो या आप काम करते हो, आपको काम करना चाहते हो, आपने उनको मेल किया, या किसी भी वेबसाइट, या अगर मेरी फॉर एग्जांपल GSM Arena तो काफ़ी बड़ी हो गई, हम छोटे लेवल पे एग्जांपल लेते हैं। अभी मेरी साइट है देखिए techtaaza.in, अगर आप में से किसी को आर्टिकल लिखना है, backlink चाहिए, तो आप मुझे कांटेक्ट करो, मुझे आर्टिकल लिख के मेल कर दो और मेरे से backlink ले लो, तो वो भी आपका do follow backlink बन जाएगा। तो इसी तरह से आप किसी वेबसाइट पे जाके गेस्ट पोस्ट करके backlink ले सकते हो, तो वो एक तरीका हो गया। उसके बाद है प्रोफाइल लिंक backlink. तो प्रोफाइल लिंक backlink क्या होता है, जैसे कि आपने मान लो कोई प्रोफाइल बनाया किसी वेबसाइट पे जाके, आपने प्रोफाइल बनाया, फॉर एग्जांपल आपने जाके medium.com पे प्रोफाइल बनाया, तो medium.com से भी backlink लिया जा सकता है दोस्तों, वो भी do follow backlink आपको मिलेगा medium.com से। medium.com पे जब आप जाओगे और आपको वहाँ पे लॉगिन करना है, आप गूगल चूज़ कर सकते हो, फेसबुक चूज़ कर सकते हो, आपको वहाँ पे लॉगिन करके जाना है और वहाँ पे भी आप backlink ले सकते हो। प्रोफाइल में एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, not sure अभी नहीं है, प्रोफाइल में नहीं है, सॉरी। आप प्रोफाइल से ही backlink नहीं ले सकते हो मीडियम पे, आप बाय पोस्ट करके यहाँ पे backlink ले सकते हो। बट कई ऐसी वेबसाइट हैं जिस पे जाके आप प्रोफाइल से भी लिंक ले सकते हो। मैं आने वाले आगे आगे वीडियोस में मैं backlink पे वीडियो बनाने वाला हूँ और आपको हाई DA website से backlinks लेके दिखा दूंगा मैं, और आपको बता दूंगा कि आप इससे भी ले सकते हो। ऐसी वेबसाइट मैं आपको आगे जाके आने वाले वीडियो में बताऊंगा। तो मुझे कमेंट करके बताइए कौन कौन इंटरेस्टेड है वो वीडियोस में, तो मैं उसके ऊपर भी वीडियोस बनाऊंगा। मेरे पास ऐसी वेबसाइट्स हैं जिससे मैंने backlink लिया हुआ है और आपको भी उससे 100% backlink मिल जाएगा। अगर do follow है तो do follow मिलेगा, नो फॉलो है तो नो फॉलो मिलेगा। जो मेजोरिटी वेबसाइट्स है मेरे पास वो विथ हाई Domain Authority है और उन पे आपको do follow he backlink मिलेगा।
तो आते हैं हम मेन टॉपिक पे। तो प्रोफाइल से आप लिंक ले सकते हो। मान लो किसी वेबसाइट पे आपने प्रोफाइल बनाया तो प्रोफाइल में भी आपको ऑप्शन आता है कि वहाँ पे आप अपना URL enter करें, आपका वेबसाइट एंटर करें। अगर वो ऑप्शन नहीं रहेगा तो लास्ट टाइप है जो है वो है डिस्क्रिप्शन लिंक। डिस्क्रिप्शन लिंक मतलब प्रोफाइल लिंक का ही पार्ट है, कुछ इसमें आपको लिंक में प्रोफाइल में लिंक का ऑप्शन नहीं रहता है, तो वो केस में आप डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक एंटर कर सकते हो और अगर वो क्लिकेबल हो जाता है तो आपको वहाँ से एक backlink मिल जाएगा। दोस्तों ये जो 5 टाइप मैंने यहाँ पे डिस्कस किए हैं आपके साथ, ये मैंने खुद बनाए हुए हैं, ये आपको किसी टेक्सचुअल कॉन्सेप्ट नहीं है, ये मैंने ही मेरी अंडरस्टैंडिंग से बनाया है कि आप ये टाइप के backlinks ले सकते हो। अगर आपको पता है दोस्तों और कुछ तरीके से आप backlink ले सकते हो तो वो भी मुझे कमेंट करके बता दीजिए। तो ये हो गए दोस्तों backlinks के वेज जहाँ से आप backlink ले सकते हो। तो जैसा कि backlink मैंने पहले डिस्कस किया कि backlink की मदद से आप गूगल में रैंक हो सकते हो। तो ट्रैफिक जनरेट करने के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, तो इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब भी गूगल का क्रॉलर जब वेबसाइट कोई कीवर्ड सर्च होता है तो वो रिलेटेड वेबसाइट स्कैन करने लगता है, क्रॉल करने लगता है, और क्रॉल करते वक्त backlink भी एक फैक्टर होता है, वो चेक करता है कि आपके नंबर ऑफ backlinks कितने हैं। अगर नंबर ऑफ backlinks आपके ज़्यादा है तो आपके वेबसाइट का चांसेस ज़्यादा है कि वो गूगल में जल्दी रैंक हो। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो जो यहाँ पे 15 मतलब 1 करोड़ backlinks है, उसमें से 89% do follow backlinks है। मतलब आप सोच सकते हो कि कितना पावरफुल डोमेन है GSM Arena. उसने जितने भी backlinks लिए हैं वो सारे ऑलमोस्ट सारे के सारे 90% do follow backlinks है, और जो रेफरिंग डोमेन भी है वो 84% do follow है। तो इसकी मदद से आप गूगल में जल्द से जल्द रैंक हो सकते हो। तो आज से ही आप backlink पे काम करना शुरू कर दो। अगर आपने नई वेबसाइट बनाई है, प्रॉब्लम हमारा ये होता है कि हम वेबसाइट बनाते हैं और सीधे भागते हैं वो एडसेंस के पीछे, ना कि हम अपना वेबसाइट डेवलप करने के पीछे भागते हैं। तो भाई आप हमेशा वेबसाइट डेवलप करने के पीछे भागो, आपको एडसेंस क्या कोई भी एड नेटवर्क का आपको अप्रूवल मिल जाएगा। और एक बार आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक है तो आप किसी भी इससे अर्न कर सकते हो और आपको एडसेंस का भी अप्रूवल मिल जाएगा। तो दोस्तों ये था backlink के बारे में वीडियो। अगर आप भी backlink अपने वेबसाइट के लिए चाहते हो तो ये वीडियो को लाइक कर दो। अगर मुझे ये वीडियो पे 50 लाइक्स आ जाते हैं तो मैं जो फर्स्ट 10 कमेंटिंग पीपल रहेंगे या 20 पीपल रहेंगे उनको मैं मेरी वेबसाइट से backlink दे दूंगा। अगर 50 लाइक्स ये वीडियो पे आ जाते हैं तो हम फर्स्ट 20 कमेंट करने वाले लोगों को मैं backlink दे दूंगा, बट जिसमें वो रिक्वेस्ट करेंगे backlink का उन्हें ही backlink दे दूंगा मेरी वेबसाइट से, वो भी do follow backlink दे दूंगा।
तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक कर देना, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कर देना और अगर अपने नोटिफिकेशन बेल को क्लिक नहीं किया तो उसको भी क्लिक कर देना ताकि आने वाली मेरी हर वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।